अस्सलाम वालेकुम। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा पिछला लेक्चर जो था वो कंप्लीमेंट सिस्टम के बारे में था। उसमें हमने देखा था कंप्लीमेंट सिस्टम एक्टिव कैसे हो रहा था, कैसे वो अपने फंक्शन परफॉर्म कर रहा था, और अगर कंप्लीमेंट सिस्टम में कोई भी प्रोटीन या कोई भी चीज़ ख़राब हो जाए, उसकी डेफिशिएंसी हो जाए, तो उसके डिसऑर्डर्स कौन कौन से थे। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है important cytokines, कि जितने भी हम ये cytokines पढ़ रहे थे, interleukin 1, interleukin 12, 2, 6, 8, transforming growth factor, tumor necrosis factor alpha, जो भी चीज़ें पढ़ रहे थे, आज हम उन सबको यहाँ पर थारोली देखेंगे कि वो अपने फंक्शंस कैसे परफॉर्म करते हैं। वहाँ पर हम लोग देख लेते थे कि ये अपने फंक्शंस ये ये परफॉर्म कर रहे होते थे। अब देखिए, आज देखेंगे कि वो कौन कौन से फंक्शन करते हैं और कैसे कैसे करते हैं। इनमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं वो तीन होते हैं आपके, interleukin 1, interleukin 6 और inter tumor necrosis factor alpha, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये interleukin 8 और interleukin 12 भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बाकी हम सारे जो है ना वो एक बाई एक करके इनको देखेंगे कि ये कौन कौन से होते हैं। और अगर क्वेश्चन आ जाए कि आपके एक्यूट important cytokines कौन कौन से हैं, तो एक्यूट कौन कौन से हैं, ये देखें, ये अभी यहाँ पे मैं लिखा है। एक्यूट का मतलब क्या होता है, मतलब जो कम अरसे के लिए और जो पहले इमीडिएट रिस्पॉन्स देंगे वो ये वाले होंगे। और जो रिक्रूट करेंगे, रिक्रूट का मतलब क्या होता है, हम कहते हैं ना recruitment सेंटर, आर्मी में होता है recruitment, यानी भर्ती सेंटर बोलते हैं उसको, मतलब रिक्रूट करना, नए फौजी जो है ना वो भर्ती करते हैं जहाँ पर ना, तो रिक्रूट का मतलब होता है नई चीज़ को, किस चीज़ को रिक्रूट करना, मंगाना, बुलाना, अट्रैक्ट करना, रिक्रूट के उस माने में आते हैं। तो interleukin 8 और interleukin 12 का उसमें रोल होता है। तो अगर आपसे पूछ ले कि recruit cytokines कौन कौन से हैं, तो interleukin 8 और interleukin 12, और अगर एक्यूट पूछ ले तो वो आपके interleukin 1, interleukin 6 और transfer, sorry tumor necrosis factor alpha. अच्छा, अभी यहाँ बुक से पढ़ने से पहले हम चीज़ों को समझ लेते हैं डायग्राम की शक्ल में, स्टोरी की शक्ल में, फिर हम बुक से रीडिंग करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए चीज़ें आसान हो जाएगी, बुक से रीडिंग सिंपल सी हो जाएगी। सबसे पहले हम देखते हैं कि आपके interleukin 1 और interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha, इन दोनों का रोल अक्सर मिलता जुलता होता है। ये जहां भी फंक्शन परफॉर्म करते हैं इकट्ठे परफॉर्म करते हैं। अब interleukin 1 और tumor necrosis factor का जो पहला जो फंक्शन होता है वो होता है fever, कि आपको ये fever कैसे होता है, आपका टेम्परेचर कैसे बढ़ जाता है। आज आप लोग देखेंगे कि आपका fever जो हम बचपन से सुनते आए हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक रहमत है, ऐसा सुनते आए हैं ना कि ये कैसे हमारे लिए एक रहमत है, या कैसे आपके अगर आपको कोई पैथोजन इन्फेक्ट करता है तो आपका टेम्परेचर क्यों बढ़ जाता है, इसमें इसका क्या रोल होता है वो हम देखेंगे आज।
अच्छा, इससे पहले इससे पहले मुझे इन cytokines की डेफिनेशन कौन बताएगा? ये cytokines होते क्या हैं? डेफिनेशन तो इनकी कोई ना कोई होनी चाहिए ना। I am sorry, मैं पहले नहीं बता सकता तो मैं वापस जा रहा हूँ। कौन बताएगा? देखें, जितने भी जो चीजें होती है, एक लैंग्वेज होती है हर चीज की। तो ये cytokines लैंग्वेज है इम्यून सेल्स की, हमारे इम्यून सिस्टम की एक लैंग्वेज है। यानी कि मैक्रोफेज कोई सिक्रीट कर रहा था, वो कहीं जाके एक्ट कर रहा था, ये एक लैंग्वेज है कि मैक्रोफेज बोलता है टी सेल्स को कि भाई एक्टिव हो जाओ, और वो जिस जबान के जरिए बोलता है वो जबान कौन सी है? cytokines. cytokines भेजता था ना, cytokines भेजता है। तो ये लैंग्वेज है, इम्यून सिस्टम की एक लैंग्वेज है जिसके जरिए वो अपने एक सेल से दूसरे सेल को और अपने एनवायरनमेंट को आगाह करता है कि मैं तुम्हें क्या कहना चाहता हूँ। तो ये एक सिस्टम की लैंग्वेज है इम्यून सिस्टम की, इम्यून सेल्स की, जो एक दूसरे को आगाह करते हैं कि मैं तुम्हें क्या कहना चाहता हूँ। तो ये लैंग्वेज होती है। तो ये थोड़ा सा था। खैर वापस आ जाए, हम लोग देखेंगे कि interleukin 1 और tumor necrosis factor, tumor necrosis factor alpha जो है ना, ये कैसे जो है ना आपका fever करते हैं। जब भी आपको inflammation होगी, क्या होगी? Inflammation. Inflammation क्या होती है? मतलब कोई भी इंफेक्शन होगा, कोई सी भी पैथोजन ने आपको आके अटैक किया है, जब कोई भी पैथोजन अटैक करेगा आपकी बॉडी में तो क्या होता है उस सूरत में ये जो cytokines होते हैं ये क्या हो जाते हैं? एक्टिव। मतलब कोई पैथोजन आया है तो मैक्रोफेज एक्टिव होगा, वो टी सेल्स को एक्टिव करेगा, वो सारा प्रोसेस चलेगा। तो जब वो एक्टिव होता है, कोई inflammation होती है, वो प्रोसेस एक्टिव होता है, तो क्या सेक्रेट होते हैं आपके? cytokines. उन cytokines में आपके interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha होते हैं। ये जैसे ही रिलीज होंगे तो ये वहां से रिलीज होकर आपके सीधा हाइपोथैलेमस के पास जाते हैं। किसके पास? हाइपोथैलेमस। और हाइपोथैलेमस जा हाइपोथैलेमस में जाके ये एक एंजाइम की जो है ना प्रोडक्शन जो है ना वो कर देते हैं, जिस एंजाइम का नाम होता है साइक्लोऑक्सीजनेज। क्या नाम होता है? साइक्लोऑक्सीजनेज। ये एंजाइम, इसको शॉर्ट फॉर्म में कॉक्स बोलते होते हैं। क्या बोलते होते हैं? कॉक्स। ये जाके कॉक्स की प्रोडक्शन करा देते हैं हाइपोथैलेमस में। किसकी? कॉक्स की। साइक्लोऑक्सीजनेज ये एंजाइम बन जाता है। जब ये आपका साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम कॉक्स बन जाएगा तो कॉक्स का नेक्स्ट प्रोसेस होता है कि ये आपका प्रोस्टाग्लैंडिन्स E two, क्या? Prostaglandins E two, P G E two, P G से हो गया प्रोस्टाग्लैंडिन्स ई टू। ये भी एक किस्म का केमिकल होता है, इसको हम inflammation में डिटेल में देखेंगे। ये वेरी इंपॉर्टेंट सी एमसीक्यूज आती है यूएसएमएलई में कि what is the function of prostaglandins E two. तो इसका फंक्शन अभी हम देखेंगे कि क्या होता है। यहाँ हम ऐसे ऊपर ऊपर से देखेंगे, जब हम inflammation पढ़ेंगे तो वहां हम डिटेल में इसको पढ़ेंगे कि इसका फंक्शन क्या होता है। अच्छा, रिपीट कर रहा हूं, जब आपको inflammation होगी तो आपके ये cytokines interleukin 1 और इंटरल्यूकिन अल्फा सेक्रीट होंगे और ये जाके हाइपोथैलेमस में जाके आपका कॉक्स एंजाइम यानी साइक्लो ऑक्सीजनेज की प्रोडक्शन को इंक्रीज अप कर देंगे, उसको बढ़ा देंगे। जब ये बढ़ेगा, कॉक्स बढ़ेगा, तो कॉक्स एक प्रोस्टाग्लैंडिन प्रोड्यूस कराता है केमिकल जिसका नाम है P G E two, prostaglandin E two. तो इस प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू का काम होता है कि आपकी बॉडी में कि आपकी बॉडी में जो हीट प्रोडक्शन हो रही है, क्या हो रही है?
हीट जो प्रोड्यूस हो रही है उसको इंक्रीज कर देंगे, हीट प्रोडक्शन। और हीट का जो लॉस है, जो आपकी बॉडी से लॉस होती है, आपकी स्किन से या फिर आपके पसीने की शक्ल में हीट लॉस होती है, उसको क्या कर देंगे, कम कर देंगे। अब एक तो हीट प्रोडक्शन ज्यादा हो रही है, दूसरा हीट लॉस कम हो रहा है, तो हीट आपके जिस्म में बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? तो बढ़ेगी। अब आपके बॉडी में जो टेम्परेचर होता है वह क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। टेम्परेचर क्या हो जाता है, इंक्रीज। जो तो आपका थर्मोस्टेट का जो सेट पॉइंट होता है वो कितना होता है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर कितना होता है फ़ारेनहाइट में कितना होता है, 98.6 फ़ारेनहाइट होता है। तो ये उससे टेम्परेचर आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अब जो थर्मोस्टेट सेट पॉइंट है 37, उससे टेम्परेचर आपका क्या हो गया है, बढ़ गया है। तो इस तरह आपको क्या हो जाता है, fever. हम कहते हैं हमें क्या हो गया है, fever. अब देख ले, अगर fever हमें ना होता, अगर fever ना होता तो क्या हमें पता चलता कि हमें inflammation हुई है, हमें किसी पैथोजन ने अटैक किया है? पता ही नहीं चल, नहीं चलता। तो inflammation एक सिम्टम है, एक साइन है जो हमारी बॉडी को बताता है, हमें बताता है कि हाँ तुम्हें कोई ना कोई इन्फेक्शन हुआ हुआ है, तुम कुछ ना कुछ करो, अपना इलाज ट्रीटमेंट कराओ। तो हम लोग जब fever होता है तो हम लोग जब टेबलेट्स देते हैं तो आपने देखा होगा कि हम let's suppose Panadol ले लेते हैं या कोई टेम्परेचर को डिक्रीज करने वाली कोई टेबलेट ले लेते हैं। टेम्परेचर भी डिक्रीज करते हैं लेकिन इतना काफी नहीं होता, साथ में हम कोई ना कोई एंटीबायोटिक लेते हैं। एंटीबायोटिक क्यों लेते हैं? क्योंकि जड़ को खत्म करेंगे तो टेम्परेचर कम होगा। अगर हम टेम्परेचर कम करने वाले टेबलेट ले लेते हैं, आपका टेम्परेचर कम, आइबुप्रोफेन आपने ले ली, टेम्परेचर आपका कम हो गया। टेम्परेचर कम होने के बाद अगर आपने उसको एंटीबायोटिक नहीं दी है तो वो inflammation दोबारा होगी, ये interleukin 1 और transforming tumor necrosis factor alpha दोबारा रिलीज होंगे, टेम्परेचर आपका दोबारा बढ़ जाएगा। तो इसीलिए एंटीबायोटिक देने साथ में देते हैं, पेन किलर भी देते हैं और टेम्परेचर डिक्रीज करने वाली कोई भी टेबलेट देते हैं तो आप प्रॉपरली फिट हो जाते हैं। तो उसके पीछे क्या फार्मूला होता है, वो कैसे होता है, समझ आ गया आप लोगों को? हैं? तो ये चीजें होती हैं कि आपकी inflammation, ये सारा इस तरह ये प्रोसेस होता है। मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ कि interleukin 1 और transforming tumor necrosis factor alpha release होंगे जब आपको क्या होगी, inflammation होगी। जब inflammation होगी तो ये जाते हैं हाइपोथैलेमस के पास और हाइपोथैलेमस से कॉक्स जो एंजाइम है उसकी प्रोडक्शन इंक्रीज कर देते हैं। तो प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू रिलीज होता है जो आपकी हीट प्रोडक्शन को बढ़ा देते हैं और हीट लॉस को कम कर देते हैं। तो इसका आप, इस तरह आपका टेम्परेचर जो है ना उस सेट पॉइंट से बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है। इसे हम क्या कहते हैं, fever कहते हैं, और ये हमारे लिए एक साइन होता है। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, मलेरिया जब होता है, मलेरिया, उसमें आपका टेम्परेचर 100 प्लस रहता है अक्सर, थोड़ी देर के लिए कम होता है, फिर शाम को फिर बढ़ा हुआ होता है। क्यों? अभी मैंने उसका आंसर बताया आप लोगों को।
रिलीज कम हो जाता है interleukin 1 tumor necrosis.
देखें, हमें नहीं पता होता, जब हमें पता चल जाता है ना कि ये मलेरिया है और हम मलेरिया की टेबलेट्स लेना शुरू हो जाते हैं, फिर दोबारा हमें टेम्परेचर इंक्रीज, पहले हम कहते हैं कि शायद कोई ऐसे इन्फेक्शन हुआ हुआ है आम सा, किसी भी, किसी भी और बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हुआ हुआ है, तो हम लोग टेबलेट्स लेते हैं, एक तो टेम्परेचर डिक्रीज करने वाली पेन किलर लेते हैं और साथ में कोई एंटीबायोटिक ले लेते हैं। अब मलेरिया का भी एक बैक्टीरिया होता है, वो जाके बैक्टीरिया को थोड़ा सा मारता तो है, एंटीबायोटिक है, लेकिन वो प्रॉपरली उसको नहीं मारता। अब कुछ देर के लिए बैक्टीरिया वीक हो जाएगा तो आपके ये फैक्टर्स कम रिलीज होना शुरू हो जाएंगे, तो थोड़ा सा आपका फीवर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ऊपर से हमने टेम्परेचर डिक्रीज करने वाली टेबलेट भी ली है, आपका टेम्परेचर गिर जाएगा, हम खुश हो जाएंगे, चलें जी टेम्परेचर गिर गया है, टेबलेट्स लिया, आराम हो गया। लेकिन हमने मलेरिया का जो बैक्टीरिया था उसको प्रॉपरली एंटीबायोटिक नहीं दी थी, वो थोड़ी देर बाद फिर उठ जाएगा, तुमने मुझे मारा था, वो दोबारा एक्टिव होगा, दोबारा आपका ये ज्यादा रिलीज होगा, आपका टेम्परेचर दोबारा बढ़ जाएगा। जब तक कि हम मलेरिया की प्रॉपर टेबलेट्स नहीं लेते तब तक ये सीन चलता रहता है। समझ आ गई चीज?
रिलीज कहाँ से होते हैं interleukin 2?
ये है, ये आपके मैक्रोफेजेस से रिलीज होते हैं, ये आपके मैक्रोफेजेस से रिलीज होते हैं, आपके बॉडी में जो पड़े होते हैं। जब इन्फ्लेमेशन होगी आपके मैक्रोफेजेस एक्टिव हो जाएंगे। तो पहला फंक्शन interleukin 1 और tumor necrosis factor का, tumor necrosis factor alpha का ये वाला होता है। समझ आ गया? आगे बढ़ूं मैं? और ये acute inflammation भी करा करा रहे हैं, कैसे करा रहे हैं वो आगे हम देखते हैं। एक second, I hope so that कि ये कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा कि ये कैसे आपका फीवर काज कराते होते हैं। देखें ये कितने लफ्ज लिखे हुए हैं आपकी first aid की बुक में, Causes fever, दो लफ्ज लिखे हुए हैं, उसके पीछे कितना कंसेप्ट छुपा हुआ था सारा। अगला वो क्या कहता है कि ये क्या कराते होते हैं, acute inflammation. देखें एक लफ्ज लिखा हुआ है, इसके पीछे कितना बड़ा कंसेप्ट छुपा हुआ है, उसको हम पढ़ते हैं कि ये acute inflammation किस तरह कराता होता है। सबसे पहली चीज, acute inflammation होती क्या है? होती तो इन्फ्लेमेशन है, लेकिन जो कम अरसे के लिए इन्फ्लेमेशन हो, फिर हमारी इन्फ्लेमेशन खत्म हो जाए, कम अरसे के लिए हो और फौरन हो, वो acute inflammation होती है। Acute inflammation होती किस तरह है कि आपकी ये ब्लड वेसल है ना, आपकी ब्लड वेसल से neutrophils और macrophages ने बाहर निकल कर कहां आना है, साइट ऑफ इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन वाली जगह पे आना है। ये क्या होती है, इन्फ्लेमेशन होती है। सिंपल सी आपको डेफिनेशन बताऊं इन्फ्लेमेशन की। अब ये acute inflammation किस तरह करते हैं, सेम वही बात, आपका interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha, ये दोनों, ये दोनों, ये दोनों जाते हैं किसके पास, आपकी ब्लड वेसल्स के पास। किसके पास, ब्लड वेसल्स। अब आपकी ब्लड वेसल में यहां पर कौन से सेल्स होते हैं, एंडोथेलियल सेल्स। कौन से होते हैं, एंडोथेलियल सेल्स होते हैं। अब इन्हीं एंडोथेलियल सेल्स के बीच में, इन्हीं एंडोथेलियल सेल्स के बीच में ये यहां पर पेरिसाइट्स होते हैं, सेल्स होते हैं। ये क्या होते हैं, पेरिसाइट सेल्स, जो इन एंडोथेलियल सेल्स को संभाले हुए होते हैं कि आया इन्होंने एक दूसरे के क्लोज आ जाना है या दूर चले जाना है। अब आपका tumor necrosis interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha आएंगे और इन पेरिसाइट्स की कंट्रैक्शन कराएंगे। क्या कराएंगे? तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, आपस में सुकड़ेंगे, तो आपके एंडोथेलियल सेल्स के बीच में क्या रह जाएंगे? गैप रह जाएंगे इस तरह, ठीक है, ये स्पेस रह जाएगी। जब ये स्पेस रह जाती है तो यहां से आपके neutrophils और macrophages इजीली आउट आ जाते हैं, बाहर आ जाते हैं। तो इस तरह ये क्या कराता है? Acute inflammation कराता है। और इस तरह ये आपकी endothelium को, यानी ये जो एंडो, एंडोथेलियल सेल्स थे, endothelium थी, लेयर थी, उसकी क्या कराता है? एक्टिवेशन कराता है। जब उसकी एक्टिवेशन कैसे कराता है कि आपके पैरासाइट्स सुकड़ते हैं, जैसे ही सुकड़ते हैं तो बीच में गैप बढ़ जाते हैं और आपके neutrophils और macrophages बाहर आते हैं। तो इस तरह क्या हो जाती है? आपकी inflammation हो जाती है। अच्छा, लिम्फोसाइट्स सारे इस तरह बाहर आ जाते हैं। अच्छा, अगर ये जो tumor necrosis alpha और interleukin 1 है, ये एडिमा करा देंगे, क्या करा देंगे? कैसे एडिमा करा देंगे भला? एडिमा कैसे करा देंगे भाई?
वो डायलेट वेसल्स को डायलेट कर देंगे ब्लड बाहर
वेसल को डिलीट कर देंगे। एनीवन एल्स?
सर ये मैक्रोफेज जो है ये तो टिश्यू में नहीं होगा, बाहर नहीं होगा, एक्स्ट्रा सेलुलर।
हाँ हाँ, तो मैक्रोफेज पहले क्या होता है ब्लड में? मोनोसाइट होता है ना, तो मतलब मोनोसाइट को बाहर लेके आएंगे, मोनोसाइट को। डॉक्टर अलीशान, आपका क्या आंसर था?
Vasodilation.
Vasodilation, very good question. क्योंकि ये क्या करा देते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये क्या करा दें यहाँ पर, ये इसकी क्या करा रहे हैं? कंट्रैक्शन करा रहे हैं। जब कंट्रैक्शन कराएंगे तो बेसिकली ये होता है कि ये आपकी स्पेस बढ़ जाती है। जब स्पेस बढ़ती है तो यहाँ से आपका फ्लूइड ज्यादा बाहर निकलेगा ना, एंडोथेलियल सेल्स के दरमियान बीच में स्पेस आ गई है, तो फ्लूइड ज्यादा जब बाहर निकलता है at the site of infection तो इसे क्या कहते हैं? एडिमा।
Pressure osmotic pressure.
Oncotic pressure उसका यहाँ पर अभी रिलेशन नहीं है, वो मतलब आप प्रोटीन्स की शक्ल में ले सकते हैं, वो भी वो भी होता है कि ऑन्कोटिक प्रेशर कम हो जाएगा क्योंकि प्रोटीन्स यहाँ से बाहर निकल आएंगी, क्योंकि स्पेस बढ़ जाएगी, प्रोटीन्स बाहर निकल आएंगी तो ऑन्कोटिक प्रेशर बढ़ जाएगा। तो ज्यादा डिटेल में नहीं जाते, कंफ्यूजिंग सा हो जाएगा, ठीक है, ये पैथोलॉजी का है, फिजियोलॉजी का है। तो क्या करा देंगे? ये एडिमा करा देंगे। एडिमा का तो पता है ना सबको एडिमा क्या होता है, तो ये एडिमा करा देंगे। तो ये समझ आ गया यहाँ तक कि ये acute inflammation कैसे करते हैं और आपकी एंडोथेलियल सेल्स को कैसे मतलब एक्टिव करते होते हैं। इसके अलावा इसके अलावा ये inflammation में एक कंप्लीट प्रोसेस होता है जो मैं अभी समझाने जा रहा हूँ। कंप्लीट एक प्रोसेस होता है। उफ, क्या होता है कि ये आपकी ब्लड वेसल है ना, ये वाली, let's suppose ये एक ब्लड वेसल है, मैं कलर चेंज कर लूं, ये क्या है? ब्लड वेसल है। तो आपकी ब्लड वेसल में ये क्या है? आपकी endothelium लेयर है ये। अब आपके interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha आएंगे, ठीक है, ये आके आपकी इस endothelium लेयर्स की एक्टिवेशन कर देंगे। क्या कर देंगे? एक्टिवेशन। जब ये एक्टिवेट हो जाती है ना तो ये सिलेक्टिन्स बनाती है। क्या बनाती है? सिलेक्टिन्स कुछ इस तरह के होते हैं, कुछ इस तरह के क्या होते हैं? सिलेक्टेंस। सिलेक्टेंस को कहते होते हैं स्पीड बम्प्स, स्पीड ब्रेकर्स की तरह के होते हैं। किसकी तरह के होते हैं ये? स्पीड ब्रेकर। जैसे स्पीड ब्रेकर्स होते हैं किसी चीज को उन्होंने रोकना होता है। अब यहाँ पर आपके neutrophils जो है ना बड़ी तेजी से जा रहे थे। कौन जा रहे थे? neutrophils. neutrophils थे, macrophages थे, बड़ी तेजी से भागे हुए जा रहे थे, खुश खुश। लेकिन उनको आगे क्या मिल गए हैं? सिलेक्टेंस मिल गए हैं। क्या मिल गया? सिलेक्टेंस, जो कि स्पीड बम्प्स है। वो जब जिन न्यूट्रोफिल आएगा इससे टकराएगा तो उसकी स्पीड कम नहीं हो जाएगी, तो उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी, मजीद इससे आगे जाके टकराएगा, मजीद स्लो कम हो जाएगी। तो इस तरह उनकी क्या हो जाती है, neutrophils या macrophages की स्पीड क्या हो जाती है, कम। ये हम neutrophils और macrophages को बाहर लाना चाह रहे हैं, इधर इधर इन्फेक्शन जहां पे हो रहा है वहां पे लाना चाह रहे हैं। ये वहां पर बाहर कैसे आते हैं वो हम प्रोसेस पढ़ रहे हैं। ऐसा तो नहीं कि कोई चीज यहाँ पर तेजी से गुजर रही है वो ऐसे दरवाजा खुलेगा जल्दी से इधर, ऐसे नहीं होता। पहले उनकी हमने स्पीड स्लो करनी है और स्पीड स्लो करके उनको फिर पकड़ना है और पकड़ के फिर यहां से हमने उनको बाहर भेजना है। सबसे पहले क्या हुआ, आपका interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha release हुए, उन्होंने यहाँ पर क्या बना दिए, सिलेक्टेंस बना दिए, जो कि स्पीड बम्प्स होते हैं। ठीक है, अब ये स्पीड बम्प्स जो neutrophils और macrophages आएंगे उनकी स्पीड को क्या कर देंगे, स्लो कर देंगे, उनको यहाँ पर रोक देंगे। वो यहाँ पर आएंगे ऐसे ऐसे उनकी स्पीड क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। पहली चीज ये वो कराएंगे। दूसरी चीज क्या कराएंगे, मैं दूसरी डायग्राम बनाता हूँ फिर उसके साथ साथ, बल्कि इधर ही बना देता हूँ, इधर ही बना देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन जो चीज है वो यहाँ पर सारी क्लियर होती है। दूसरी चीज क्या होती है, अब दूसरी चीज ये होती है कि आपकी ये जो endothelium है, endothelium के ऊपर एक और चीज बनती है, सेलुलर adhesion molecules. क्या बनते हैं? सेलुलर adhesion molecule. ऐसे इनकी एक पॉकेट सी होती है, सेलुलर adhesion molecules होते हैं, ठीक है, सेलुलर adhesion molecules. अब आपके जो जो interleukin 1 थे और tumor necrosis factor alpha था, इसने इस endothelium को इस तरह एक्टिव किया कि यहां पर क्या बन गया, आपके सेलुलर adhesion molecules बन गए। एक चीज ये बना देंगे ये। दूसरी चीज, आपके ये जो neutrophils होते हैं और आपके जो macrophages होते हैं, इनकी सतह पर इंटीग्रेंस होते हैं। क्या होते हैं? इंटीग्रेंस होते हैं। क्या होते हैं? इंटीग्रेंस। ये इंटीग्रेंस को एक्टिव कर देंगे। किनको? इंटीग्रेंस को। अब ऊपर से इंटीग्रेंस एक्टिव हो चुके हैं और नीचे से क्या लग चुके हैं, सेलुलर adhesion molecules लग चुके हैं। लेकिन याद करें, इससे पहले endothelium ने या फिर interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha ने क्या किया है, स्पीड इनकी क्या कर दी है, कम कर दिया, स्पीड स्लो हो चुकी है। दूसरा काम है इनको पकड़ना है, जकड़ना है, एडहीजन करनी है इनकी। अब ये जैसे ही यहां से गुजरेगा, इसका इंटीग्रिन आके इसमें आके फंस जाएगा इस तरह, इसके सेलुलर adhesion molecule में, नाम ही खुद बता रहा है एडहीजन। ये उनकी क्या कर लेगा, एडहीजन कर लेगा, उनको जकड़ लेगा। ये यहाँ पे आपका neutrophils और macrophages यहाँ पे आके फंस जाएंगे, एडहियर हो जाएंगे, यहाँ पर आके जकड़ जाएंगे। तो जैसे ही जकड़ेंगे तो अगला प्रोसेस क्या था जो मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ा दिया है कि ब्लड वेसल्स में जो आपके interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha थे, एंडोथेलियल सेल्स को उनमें स्पेस करा देंगे, पेरिसाइट सुकड़ेंगे तो यहाँ से स्पेस बनेगी, तो आपका जो पकड़ा जा चुका था न्यूट्रोफिल यहाँ से बाहर निकल आएगा, मैक्रोफेज भी बाहर निकल आएगा और ये कहाँ पे पहुंच जाएगा? आपके साइट ऑफ इन्फेक्शन की जगह पर पहुंच जाएगा। समझ आ गई है कि ये सारा प्रोसेस कैसे करते हैं और कैसे चीजों को बाहर लेके आते हैं, neutrophils और tumor necrosis और macrophages को interleukin 1 और tumor necrosis factor factor बाहर लेके कैसे आते हैं। ये सारे प्रोसेस को रिपीट करने की जरूरत है? नहीं है जरूरत। समझ आ गया है? पक्की बात है। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा आपके एक्टिवेटेड जो एंडोथेलियल सेल्स होते हैं ये एक और प्रोस्टाग्लैंडिन सिक्रीट करते हैं जिसका नाम होता है प्रोस्टाग्लैंडिन आई टू। ये काफी डिटेल वाला है, जरा इसको देख लें। ये दोनों डिटेल में है बस, बाकी डिटेल में नहीं है। प्रोस्टाग्लैंडिन आई टू जब आपका एंडोथेलियल endothelium एक्टिव हो जाएगी, ये एक और सिक्रीट करेगी जिसे कहते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन आई टू। प्रोस्टाग्लैंडिन आई टू आएगी और आपकी इसी ब्लड वेसल की वेजोडाइलेशन करा देगी। क्या करा देगी? जब वेजोडाइलेशन होती है तो उस तरफ ब्लड का फ्लो क्या हो जाता है? ज्यादा हो जाता है। तो इस तरफ ब्लड का फ्लो क्या हो जाएगा? ज्यादा इस वेसल की तरफ। जब इस वेसल की तरफ ब्लड फ्लो ज्यादा होगा, it does mean that उस तरफ neutrophils और macrophages क्या आ रहे हैं? ज्यादा आ रहे हैं। अब neutrophils और macrophages की तादाद क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। और इसके साथ साथ आपका बीपी क्या हो जाता है? डिक्रीज। ये बीपी को क्या कर देते हैं? डिक्रीज। यहां पर इसकी फिर जो है ना आके ये ताकि इजीली यहां से बाहर निकल सके। बस आप इसी पॉइंट को याद रख लें कि प्रोस्टाग्लैंडिन आई टू आपको क्या कराएंगे? वेजोडाइलेशन कराएंगे। जब वेजोडाइलेशन कराएंगे तो ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, जब ब्लड फ्लो बढ़ेगा तो आपके neutrophils और macrophages यहाँ पर ज्यादा आएंगे। ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज, इसके बाद एक और चीज होती है। इसके बाद और चीज क्या होती है कि आपका यही endothelium interleukin 8 सिक्रीट कराएगा। क्या? Interleukin 8। अब interleukin 8 क्या करेगा? Interleukin 8 आकर इनको अट्रैक्ट करेगा neutrophils और macrophages को कि यार आप जरा इधर आओ, तो आप जरा इधर बाहर आओ। Interleukin 8 जाके इनको अट्रैक्ट करेगा कि आप साइट ऑफ इन्फेक्शन की जगह पे जाओ। हाँ, हम लोग क्या कहते हैं, सिंपल से पढ़ते हैं कि inflammation हुई, inflammation की सूरत में आपकी ब्लड वेसल से जो है ना आपके neutrophils और macrophages बाहर निकल आए हैं। ऐसे तो बाहर नहीं निकल आते, इनके पीछे ये सारा प्रोसेस होता है, ये चार पांच तरीके होते हैं फिर बाहर निकलता है। सबसे पहले क्या होता है, अब तरतीब से बताने लगा हूँ, रिवीजन भी कराने लगा हूँ और तरतीब से भी बताने लगा हूँ कि सबसे पहले बेसिकली होता क्या है। देखिए, सबसे पहले आपकी endothelium जब एक्टिव होगी तो प्रोस्टाग्लैंडिन्स आई टू सेक्रेट कर देगी। जब आई टू सेक्रेट होगा तो वेजो, तो यहां पर ब्लड फ्लो, neutrophils और macrophages ज्यादा हो जाएगी। दूसरी चीज, यहां पर आपकी endothelium क्या बना देगी? सिलेक्टिन, स्पीड बम्प्स, स्पीड क्या हो जाएगी? स्लो हो जाएगी। तीसरा काम क्या होगा कि आपका ये जो इंटीग्रेंस हैं और सेलुलर एडहेरेंस हैं ये बन जाएंगे और यहां पर ये आके फंस जाएंगे।
अब यहाँ पर इसको बांध चुके हैं। चौथा काम क्या होता है? चौथा काम ये होता है कि ये आपके पैरासाइट सुकड़ेंगे और ये स्पेस बन जाएगी ताकि चीजें यहाँ से बाहर आ सके। पांचवा काम क्या होता है कि आपका interleukin 8 सेक्रीट होगा, वो इनको अट्रैक्ट करेगा कि आप इन स्पेस से बाहर निकल कर जरा साइट ऑफ इन्फेक्शन की जगह पे हैं और यहाँ पे आके एक्ट करें। समझ आ गई चीजें? आप इसको स्टोरी की शक्ल में याद रखें कि पहले ब्लड, ब्लड वेसल्स डायलेट करेंगी, जब ये डायलेट कर जाएंगी ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, न्यूट्रोफिल ज्यादा आ जाएंगे। अब न्यूट्रोफिल स्पीड से आ रहा है क्योंकि ब्लड फ्लो ज्यादा है, स्पीड से आ रहा है। हमने इनको क्या करना है? स्लो डाउन करना है। स्लो डाउन सिलेक्टेंस के जरिए स्लो डाउन हो गया। अब इनको पकड़ना है किसके जरिए? इंटीग्रेंस और सेलुलर adhesion molecule के जरिए पकड़ लिया। अब इनको हमने कोई दरवाजा ओपन करना है। अब दरवाजा ओपन कौन सा है? ये स्पेस बढ़ जाएगी पैरासाइट्स की कंट्रैक्शन की वजह से, दरवाजा खुल गया है। अब इनको बाहर बुलाना है, यार बाहर आ जाओ। बाहर कौन बुलाएंगे? Interleukin 8, आ जाओ बाहर। तो यहां से वो बाहर निकलेंगे और जहां पे इन्फेक्शन हो रहा है वहां पर जाकर क्या कराएंगे? इन्फेक्शन कराएंगे। सारा कंसेप्ट समझ आ गया है? पक्की बात है? रिवीजन की या कोई क्वेश्चन रह गया आप लोगों का है? समझ आ गया? चले वेरी गुड, आगे देखते हैं इसका। आगे इसका एक और फंक्शन होता है आपके interleukin 1 का। अब अकेले का interleukin 1 का फंक्शन होता है, ये बाकियों का नहीं होता, सिर्फ interleukin 1 का होता है, tumor necrosis factor alpha का नहीं होगा। अब ये क्या करता है आपका interleukin 1, ये interleukin 1, ये कलर नजर आ रहा है आपको वहां पर, interleukin 1 आता है आपके जो ओस्टियोक्लास्ट होते हैं, ओस्टियोक्लास्ट, ओस्टियोक्लास्ट सेल्स का काम क्या होता है? तोड़ फोड़ करना। किसकी? Destruction of, destruction of bone cells, destruction of bone cells. ये बोन सेल्स की क्या करता है? डिस्ट्रक्शन करता है, उनकी तोड़ फोड़ करता है। किसकी? बोन सेल्स की। कौन से बोन सेल्स की? जो पुराने होते हैं, जो क्या होते हैं? पुराने होते हैं, ओल्ड होते हैं, मैच्योर होते हैं। क्यों करता है? ताकि बोन की रीमॉडलिंग हो सके। क्या हो सके? रीमॉडलिंग। रीमॉडलिंग क्या होती है? ताकि उसको हम दोबारा बना सके। अब इस, जब इसकी रीमॉडलिंग हो जाएगी तो इसके बाद एक और आपका एक्टिव होता है ओस्टियोब्लास्ट। क्या? ओस्टियोब्लास्ट। ओस्टियोब्लास्ट का काम क्या होता है? कि बोन फॉर्मेशन कराना। हम कहते हैं ना कि ये हम कहते हैं रीमॉडलिंग क्या होती है कि मैच्योर और ओल्ड बोन सेल्स को रिप्लेस करना with new born bone cells के साथ, ऐसे कहते होते हैं ना। तो ये प्रोसेस कैसे होता है? इस तरह आपका interleukin 1 आएगा, ओस्टियोक्लास्ट को एक्टिव करेगा, ओस्टियोक्लास्ट जो पुराने सेल्स हैं उनकी डिस्ट्रक्शन कर देगा, तो रीमॉडलिंग को स्टार्ट करेगा, आपका ओस्टियोब्लास्ट एक्टिव हो जाएगा। ये क्या करेगा? न्यू बार्न जो बोन सेल्स हैं उनको इनकी जगह पे आके रख देगा। तो इस तरह आपकी बोन न्यू बन जाएगी, आपकी न्यू बोन, बोन की क्या हो गई है? रीमॉडलिंग हो गई है। तो इस तरह आपकी बोन हीलिंग भी होती है। कहीं पर अगर बोन टूट जाए तो वो इस तरह उसकी हीलिंग होती है बोन रीमॉडलिंग के जरिए। ये चीज समझ आ गई है?
समझ आ गई है? और ये चीज समझ आ गई? रिपीट करूं मैं इसको? आ गई है, चले वेरी गुड। और इसके बाद अगर इसकी पैथोलॉजी हो जाए ना, इसकी पैथोलॉजी आपका खाम खा में interleukin 1 जो है ना विदाउट एनी इन्फेक्शन, या इन्फेक्शन लंबा हो गया, इन्फ्लेमेशन लंबी हो गई है, या फिर ऑटोइम्यून इन्फेक्शन हो गया है और आपका interleukin 1 ज्यादा सक्रीट हो रहा है, तो फिर क्या होगा? हम्म, कौन से डिसऑर्डर्स होंगे?
Chronic inflammation.
चले वो तो होगा ही होगा, यहां पर आप फोकस करें बोन्स के ऊपर। रिजॉर्प्टिव एक्टिविटी होगी, क्या होगी? रिजॉर्प्टिव एक्टिविटी। इसका क्या मतलब होगा कि आपकी बोन ऐसे खाम खाम है, अभी उनके बोन सेल्स के रिप्लेस होने का टाइम नहीं आया था, ऐसे ही खाम खाम में आपके बोन सेल्स की ब्रेकडाउन हो जाएगी, बोन सेल्स की, तो बोन सेल्स कम होना शुरू हो जाएंगे और आपकी बोन में कैल्शियम होती है, ये कैल्शियम यहां से निकलना शुरू हो जाएगी और ब्लड में जाना शुरू हो जाएगी, तो आपकी बोन्स क्या हो जाती है? वीक हो जाती है। बोन्स क्या हो जाती है? वीक। मतलब अगर interleukin 1 ज्यादा सेक्रेट हो रहा है ऑटोइम्यून की वजह से, या फिर इन्फ्लेमेशन लंबी हो गई है, या फिर एम ही बन गया है, तो रिजॉर्प्टिव एक्टिविटी होगी, आपकी पैथोलॉजी हो जाएगी, आपके ये जो बोन सेल्स है ये खाम खाम में टूटना शुरू हो जाएंगे और कैल्शियम जो है ना यहाँ से रिलीज होकर ब्लड में, तो आपकी जो बोन्स हैं ये वीक होना शुरू हो जाएगी। तो इसे क्या कहते हैं? ये पैथोलॉजी होती है और ये रिजॉर्प्टिव एक्टिविटी होती है।
सर इसमें ऑस्टियोब्लास्ट भी तो सिक्रीट हो रहे हैं interleukin 1 की वजह से।
लेकिन यहाँ पर ओस्टियोब्लास्ट, क्योंकि ओस्टियोब्लास्ट क्रिएट होंगे जब आपकी रीमॉडलिंग होगी, लेकिन यहाँ पर रीमॉडलिंग का प्रोसेस नहीं होगा ऐसे ही, क्योंकि देखें उसका वक्त नहीं आया है रीमॉडलिंग का, वो वक्त से बे टाइम आ गया है वो, तो बे टाइम उसने तोड़ना शुरू कर दिया, तो इस सूरत में आपका ओस्टियोब्लास्ट जो है ना एक और प्रोसेस होता है उसके जरिए एक्टिव नहीं होता। तो वो अभी यहाँ पे डिटेल में हम लोग नहीं देखेंगे, वो जब हम पढ़ेंगे इसको, इसका टॉपिक, तो वहां पे डिटेल में देखेंगे। तो इस तरह आपकी ये बोन ब्रेकडाउन होती है और कैल्शियम भी यहाँ से निकल जाता है। समझ आ गई है? चलें जी, अब I think so that के interleukin 1 अभी इनके फंक्शन जरा रहते हैं, सारे पढ़ लें फिर इकट्ठे ही इनकी रीडिंग कर लेंगे, ठीक है? सारे स्टोरी की शक्ल में पढ़ लेते हैं, फिर इकट्ठे इनकी रीडिंग कर लेंगे और वो फिर हमारे लिए आसान हो जाएगा इसकी जो है ना वो करना। अच्छा जी, उसके बाद नेक्स्ट आपका interleukin 6 भी तो है इसमें। अभी तक हम कौन सा पढ़ रहे थे? interleukin 1 और tumor necrosis factor alpha, तो इसमें आपका interleukin 6 भी है, लेकिन उससे पहले आपका जो है ना trans tumor necrosis factor alpha का एक और काम होता है। किसका? Tumor necrosis factor alpha का। ये देखें यहाँ पर लिखा हुआ, ये कैक्सिया कराता है। ये लफ्ज क्या होता है? कैक्सिया, जो भी है, क्या लफ्ज होता है? कैक्सिया। और ये इन मैलिग्नेंसी मतलब जो ट्यूमर जब आपको होता है तो तब ये कैक्सिया की काज करा देगा। मतलब जब आपको ट्यूमर का इन्फेक्शन होगा, किसका?
कैंसरस सेल्स, कैंसर हो गया है और कैंसर का इन्फेक्शन हुआ है, तब आपके कैंसरस सेल्स ये सिक्रीट करेंगे tumor necrosis factor alpha. अब tumor necrosis factor alpha जाके आपकी बॉडी मैस, मैस जो है ना, ये टिश्यू मैस है, वो क्या कर देगा, कम कर देगा। जब ये कम होगा तो आपकी बॉडी का वेट क्या हो जाएगा, है, डिक्रीज हो जाएगा बॉडी वेट, क्योंकि मास कम हो रहा है टिश्यू का, तो आपकी बॉडी वेट भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। और बॉडी वेट जब कम होता है, आपको वीकनेस होती है, तो क्या होती है, फैटीग हो जाएगी आपको, क्या हो जाएगी, थकावट। इसे क्या बोलते हैं, कैक्सिया, मतलब ये कैक्सिया के सिम्टम्स है। मतलब जब आपको मैलिग्नेंसी होती है, कोई भी किसी किस्म का कैंसर या ट्यूमर होता है, तो ट्यूमर सेल्स ये सिक्रीट करते हैं tumor necrosis factor alpha, तो ये बॉडी मैस कम कर देते हैं। बॉडी मैस कम होता है तो बॉडी वेट क्या हो जाता है, कम हो जाता है, तो इस तरह आपको फैटीग भी होती है। तो ये क्या होती है, आपकी कैक्सिया होती है। I hope so that की सिंपल सा था, समझ आ गया होगा। आ गया ना समझ, रिपीट करने की जरूरत है इसको, सिंपल सा था, आसान, आसान सा था, समझ आ गया होगा ये वाला। उसके बाद अब interleukin 1 भी पढ़ लिया हमने, tumor necrosis factor alpha भी पढ़ लिया। अब एक होता है interleukin 6। Interleukin 6 का क्या काम होता है? Interleukin 6 जो है ना, ये काम करता है interleukin 6, जब भी आपका कोई इंफेक्शन होगा, जब भी आपका इंफेक्शन होगा तो मैक्रोफेज क्या सिक्रीट करेंगे आपका interleukin 6। Interleukin 6 फौरन जाता है आपके लीवर के पास। किसके पास? लीवर के पास। और लीवर को कहता है कि आप ना acute phase proteins, कौन सी? Acute phase proteins की प्रोडक्शन बढ़ा दो। किन की? Acute phase proteins की प्रोडक्शन बढ़ा दो। अब ये acute phase proteins क्या होती है, ये आपका सवाल होगा। Acute phase proteins ये प्रोटीन्स ही होती हैं जो लीवर से उस वक्त सक्रीट होकर हमारे ब्लड में आ जाती हैं जब आपकी इन्फ्लेमेशन होती है। जैसा कि सीआरपी है, नाम सुना हुआ है सीआरपी का, सी रिएक्टिव प्रोटीन, हमने पीछे भी पढ़ा था सी रिएक्टिव प्रोटीन। तो आपके ब्लड में सी रिएक्टिव प्रोटीन क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो जब आप ब्लड टेस्ट कराते हैं तो उसमें सीआरपी बढ़ी हुई होती है। अगर सीआरपी बढ़ी हुई हो तो it does mean that infection हुआ है, मैक्रोफेज एक्टिव हुए हैं, उन्होंने interleukin 6 सेक्रीट किया है, interleukin 6 लिवर के पास गया है, उसको बोला है acute phase proteins like CRP produce करो और उसको ब्लड में भेजो, तो ब्लड में आपकी सीआरपी क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो जब हमें इन्फेक्शन या कोई इन्फ्लेमेशन होता है तो हम सीबीसी कराते हैं और सीबीसी में देखते हैं कि C reactive protein, CRP protein normal से बढ़ी हुई है। अगर वो बढ़ी हुई हो तो it does mean क्या हुआ हुआ है, इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन। खासकर कोई ऑपरेट किया जाए ना तो ऑपरेट के फौरन बाद ये टेस्ट वो कराते रहते हैं कि आया कि हीलिंग सही हो रही है या कि अभी भी हमने जहाँ पे ऑपरेट किया है वहाँ पे इन्फेक्शन तो नहीं चल रहा। तो ये सीआरपी के जरिए चेक, अगर सीआरपी कम है तो गुड न्यूज़ है कि आपका इन्फेक्शन नहीं हो रहा, ऑपरेशन जो हुआ है अच्छा हुआ है और हीलिंग हो रही है। अगर सीआरपी स्टिल बढ़ी हुई है तो एज ए डॉक्टर अगर अल्लाह ना करे आप किसी के साथ हैं तो you must be very worried के अभी तक सीआरपी बढ़ी हुई है, मतलब इन्फेक्शन अभी भी उस जगह पे है जहाँ पे ऑपरेट उन्होंने किया है। तो ये सीआरपी को डाउन होना चाहिए ताकि इन्फेक्शन, सीआरपी नोटिफाई करता है कि इन्फ्लेमेशन हो रही है कि इन्फ्लेमेशन खत्म हो गई है, ठीक है, ये इस चीज को नोटिफाई करता है। तो ये समझ आ गया ये acutephase proteins. रिपीट करूं इसको, रिपीट करूं नहीं करूं, चलें गुड हो गया। चलें जी, एक रहता है बस, फिर उसके बाद रीडिंग करते हैं इनकी। इसके बाद है आपका सेप्सिस। अब तीनों काम करेंगे इकट्ठे, interleukin 1, interleukin 6 और tumor necrosis factor-α, तीनों इकट्ठे काम करेंगे। क्या काम करेंगे तीनों? तीनों जो है ना ये आपके जो है ना जो सेप्सिस करा देंगे। क्या करा देंगे? सेप्सिस। सेप्सिस क्या होती है? सेप्सिस ये होती है कि आपकी जो बीपी है ना, बीपी ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन होती है, इसमें आपका बीपी जो है ना एक थ्रेटनिंग लेवल तक डाउन चला जाता है और आप बेहोश हो जाते हैं। आपका बीपी बहुत ज्यादा डाउन हो जाएगा और आप बेहोश हो जाते हैं। ये अचानक जो है ना बीपी डाउन होने की वजह से लोग बेहोश हो जाते हैं, तो फिर उनको हम जो है ना वो ड्रिपें वगैरह लगा, लगाते हैं, मैथोकोबालामिन के उसको इंजेक्शन देते हैं ताकत की, तो ये उसका बीपी डाउन हो जाता है, वीकनेस हो जाती है। और वो बीपी किस तरह डाउन होता है इनकी वजह से, वो हम अभी देखते हैं कि ये कैसे सेप्सिस कराते हैं, कैसे बीपी को एक हाई लेवल तक डाउन करके जाते हैं। सबसे पहले ये जो मायोकार्डियल कंट्रैक्शन होती है, क्या होती है मायोकार्डियल, क्या होती है मायोकार्डियल कंट्रैक्शन?
बस
यानी जो हार्ट के जो मिडल लेयर होती है मायोकार्डियम, उसके सेल जो है ना कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं तो आपका ब्लड पंप कर रहा होता है, तो वो क्या करेंगे, उसकी कॉन्ट्रैक्शन को क्या कर देंगे, कम। ये हम सी सी सीवीएस में कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में डिटेल में देखेंगे। तो मायोकार्डियल कंट्रैक्शन जब कम होती है तो आपका बीपी क्या हो जाता है, मतलब आपका दिल जो है ना स्लोली स्लोली पंप, जरा फोर्स से पंप नहीं करेगा, तो बीपी क्या हो जाता है आपका, डाउन हो जाता है। और इस तरह एक आपका बीपी क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा, आपको क्या हो जाएगी, सेप्सिस हो जाएगी, सेप्सिस हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ ये एक और चीज की प्रोडक्शन कराते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, एनओ। इसे क्या पढ़ेंगे, नाइट्रस ऑक्साइड पढ़ेंगे, नाइट्रोक्साइड पढ़ेंगे। नाइट्रोक्साइड बढ़ जाएगा, नाइट्रोक्साइड की प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगी। और आपको पता है नाइट्रोक्साइड की मेडिसिन भी होता है, इसका काम क्या होता है, वेजोडाइलेशन। वेरी गुड डॉक्टर लिशान, ये क्या करते हैं, वेजोडाइलेशन कराते हैं। और जब वेजोडाइलेशन होती है तो वेजोडाइलेशन में हमेशा बीपी क्या होता है, वेजोडाइलेशन में बीपी क्या होता है? डाउन। तो इस तरह आपका बीपी फर्दर डाउन हो रहा है, तो टू मच बीपी डाउन हो जाता है। पहला तो मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्शन ही नहीं हो रही, बीपी पहले से ही डाउन हो रहा था, अब उसने एक और काम कर दिया, क्या कर दिया है कि बीपी तो पहले डाउन हो रहा था, उन्होंने एनओ बना दिया है जो आपकी वेजो डायलेशन करा रहे हैं, तो आपका बीपी मजीद डाउन होता है। तो सिंपल याद क्या रखना है, interleukin 1, इंटरल्यूकिन 2 और tumor necrosis factor alpha क्या कराते हैं? सेप्सिस यानी बीपी को डाउन करते हैं दो तरीकों के जरिए। पहला मायोकार्डियल कंट्रैक्शन कम कर देंगे तो बीपी क्या हो जाएगा? डाउन। दूसरा एनओ की प्रोडक्शन कराएंगे जिससे वेजोडाइलेशन होगी और बीपी मजीद डाउन हो जाएगा, तो इस तरह आपको क्या हो जाएगी? सेप्सिस, या फिर हम इसको सेप्टिक शॉक भी बोलते होते हैं, ये इसको हो जाता है। ठीक है, समझ आ गया है?
सर को इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है
सारा कुछ इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है, सारा कुछ इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है। अगर इन्फेक्शन बढ़ जाएगा तो आपको उससे सेप्टिक शॉक भी हो सकते हैं, इन्फेक्शन जैसे बंदा बेहोश भी हो जाता है, अगर इन्फेक्शन ज़्यादा देर के लिए लंबा हो जाएगा तो उससे आपको सेप्टिक शॉक भी हो सकते हैं।
Acute इन्फेक्शन के दौरान ये रिलीज हो सकता है।
Acute इन्फेक्शन के दौरान भी रिलीज है ही, acute इन्फेक्शन के दौरान interleukin 1, interleukin 6, tumor necrosis factor alpha, तो ये acute infection के दौरान भी रिलीज हो सकते हैं और आपकी ये क्रोनिक इन्फेक्शन के दौरान भी ये रिलीज हो सकते हैं। चलिए हम रीडिंग करते हैं, ठीक है। अभी मैं रीडिंग करता जाऊंगा, आप लोग कहेंगे हाँ हमने ये पढ़ा है, हमने ये पढ़ा है और हमने ये पढ़ा है। important cytokines कौन कौन से हैं ये हमने कर लिया है। Interleukin 1 Causes fever, याद है? Acute inflammation कराते हैं या neutrophils को और macrophages को बाहर लेके आते हैं, याद है? Activates endothelium to express adhesion molecules, याद है? Selectins, integrins, cellular adhesion molecules, वो सारा speed bumps. Induces chemo, chemokine secretion to recruit white blood cells, interleukin 8, 8 बना रहे थे, याद है? जो उनको recruit कर रहे थे, अट्रैक्ट कर रहे थे, chemotactic factor release कर रहे थे, याद है? और also called, uh, also called osteoclast activating factor, osteoclast को एक्टिवेट कर रहे थे, याद है? ये साइड में इसके फंक्शन लिखे हुए हैं। Interleukin 1 fever कराता है, याद है? Stimulates T cells. Interleukin 2, इसको हम आगे देखते हैं, इंटरल्यूकिन 2 को भी छोड़ दें। इंटरल्यूकिन 3 भी हमने नहीं पढ़ा, इंटरल्यूकिन 4 भी नहीं पढ़ा, 5 भी नहीं पढ़ा, 6 stimulates acutephase proteins production, याद है? चलें जी, वेरी गुड।
ये इंटरल्यूकिन 6 जो फेवर करवा रहा है, फीवर करवा रहा है, ये प्रोस्टाग्लैंडिन 2 रिलीज करवा रहा है।
हम्म, हम्म, हाँ हाँ वही, वो अभी हमने जो पढ़ा है वही प्रोसेस, वही प्रोसेस सारा। Interleukin 6 Causes fever, उसी तरह, and stimulates production of acute phase, अभी हमने पढ़ा है, ये देखिए यहाँ पर भी देख के आए हैं। Tumor necrosis factor alpha activates endothelium, जैसे अभी हमने सारा पढ़ा है, सारे प्रोसेस करेगा, कंट्रैक्शन भी कराएगा endothelium सेल्स की, उसके बाद आपका ये, वेजोडाइलेशन भी कराएगा, सिलेक्टेंस भी लगाएगा, इंटीग्रेंस भी लगाएगा, सेलुलर एडहेरेंस मॉलिक्यूल, वो जो सारा प्रोसेस मैंने बताया है कि उसको कैसे बाहर, बाहर लेके आते हैं, उसकी सारी एक्टिवेशन करेगा। Causes, causes white blood cells recruitment, उनको कीमोटैक्टिक के जरिए अट्रैक्ट करेगा। और vascular leak, leak, I am sorry, vascular leak का क्या मतलब है?
वो
पैरासाइट्स कंट्रैक्ट कर रहे थे, फ्लूइड्स बाहर, तो इस तरह एडिमा काज कराएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये तो हो गया हमने interleukin 1, interleukin 6 और inter tumor necrosis factor alpha जो पढ़ा। Interleukin 8 ये भी आपने पढ़ लिया है, major chemotactic factor for neutrophils, ठीक है, ये हमने कल भी पढ़ा था कंप्लीमेंट सिस्टम में कि interleukin 8 जो है neutrophils का कीमोटैक्टिक फैक्टर है। याद करें जरा, याद करें जरा, ये देखिए मैं दिखाता हूँ दोबारा आप लोगों को। यहाँ पे देखिए हम लोगों ने कहा था कि कहाँ पे गया ये सी फाइव ए भी न्यूट्रोफिल कीमोटैक्टिक फैक्टर होता है और interleukin 8 भी आपका क्या होता है, कीमोटैक्टिक फैक्टर होता है। तो ये दोनों सी फाइव ए और interleukin 8 कीमोटैक्टिक फैक्टर्स होते हैं, इन दोनों को आप याद कर लें। इस तरह की एमसीक्यूज आ सकती है यूएसएमएलई, एनएलई या प्लेग में, प्लैब में कि आपके कीमोटैक्टिक फैक्टर neutrophils कौन कौन से हैं, interleukin 8 और सी फाइव ए, ये दोनों होते हैं। अच्छा ये देखें, ये आपने पढ़ा है कॉजेस कैक्सिया इन मैलिग्नेंसी पढ़ा है, मेंटेन्स ग्रैनुलोमा इन टीबी, ये कौन बताएगा मुझे? हाँ जी डॉक्टर अयान।
सर ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया जो टीबी कराता है सर, वो जब जाते हैं उसका नाम क्या है, बैक्टीरिया जाता है और वो मैक्रोफेज जो से हैं वो उसको फैगोसाइट करते हैं और वो लाइसोसोम नहीं बनाता और वो फिर
हाँ हाँ, हम्म very good, very good doctor Ayan. Doctor Ayan क्या कहना चाह रहे हैं? डॉक्टर अयान कहना चाह रहे हैं याद करें कि जब टी हेल्पर सेल 1 एक्टिव हुए थे तो उन्होंने क्या बनाया था? Interferon gamma. Interferon gamma ने मैक्रोफेज को क्या बना दिया था? Epithelial cells. Epithelial cells TB के इर्द गिर्द क्या बना रहे थे? वॉल ऑफ कर रहे थे। फिर यही एपिथेलियल सेल्स क्या सिक्रेट करते थे? Tumor necrosis factor alpha. और tumor necrosis factor cytotoxic C D eight positive को बुला के इसके गिर्द क्या बनाते थे? T cells का कॉलर बना लेते थे। तो ये चीज वो यहाँ पे बता रहा है, समझ आ गई है? हम्म। ये ग्रैनुलोमा को मेंटेन करता है। Interleukin 1, interleukin 6 और tumor necrosis factor also can mediate fever and sepsis. Fever उसी तरीके से हो गया प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू और कॉक्स के जरिए, और सेप्सिस मैंने आपको भी बताया है, ठीक है। आगे देखें, आगे रीडिंग करते हैं कि इसकी interleukin 8 हो गया। अच्छा, क्लींस अप ऑन, ये उसका फार्मूला है, neutrophils are recruit by interleukin 8 to clear infection, ये उसका याद करने का फार्मूला है, आप लोग इसको देख लें। Interleukin 12 induces differentiation of T cells into T helper cells 1, ये मुझे कौन बताएगा, कौन सा डॉक्टर बताएगा? पढ़ा हुआ हमने।
हाँ, जब interleukin 12 secrete होता है तो डिफरेंशिएशन होती है इंटरल्यूकिन टी सेल की टी हेल्पर सेल वन।
वेरी गुड डॉक्टर अलीशान, याद करें। फिर मैं वही कहूँगा, एक हमारा जो एक मशहूर सा एक डायलॉग बना है, तुम्हें याद हो कि ना याद हो, हमें याद है जरा जरा, कि ये पैथोजन था, ये मैक्रोफेज में आता था और मैक्रोफेज किसके पास जाता था?
तो याद
टी सेल्स के पास। ये पहला सिग्नल होता था टीसीआर, और अगर यहाँ पे सी डी फोर हो तो एमएससी क्लास टू होती थी। एट को याद रखें एमएचसी क्लास टू होती थी। और ये यहाँ पे सी डी फोर फिर भेजता था चेक करने के लिए कि प्रोसेसिंग की है कि नहीं की है। और अगर यहाँ से सेकंड सिग्नल होता था interleukin 12, याद करें जरा फिर से वही बात कि interleukin 12 और इंटरफेरॉन गामा गैमा है, तो आपका C D four T helper cell कौन सा बन जाता था? टी हेल्पर सेल वन बन जाता था, टी हेल्पर सेल वन। तो यही वो बात बता रहा है, कहाँ पे गया कि induces differentiation of T cells into T helper cell one, यानी अगर आपका सेकंड सिग्नल होगा interleukin 12 तो आपका टी सेल किस में डिफरेंशिएट हो जाएगा? टी हेल्पर सेल वन में। फिर ये टी हेल्पर सेल आगे जाके ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन कराता था, याद है? और इसके बाद ये कहते हैं activates natural killer cells, natural killer cells को भी एक्टिवेट करता है, याद है कि मैं जाऊं दोबारा वापस आपके नेचुरल किलर सेल्स के पास। हम्म, चले मैं आपको दिखा देता हूं नेचुरल किलर सेल्स कहाँ गए जनाब। ये ये देखें, activity enhanced by interleukin two and interleukin 12। तो interleukin 12 आपके नेचुरल किलर सेल्स को भी क्या करता है? एक्टिवेट करता होता है। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट cytokines थे, कौन कौन से?
One six
Interleukin 1, interleukin 6, सॉरी ज्यादा जूम हो गया है, interleukin 1, interleukin 6, tumor necrosis factor alpha, interleukin 8 और interleukin 12।
two
ये सारे रिलीज कहां से होते हैं? सेक्रीट कहां से होते हैं? Secreted by macrophages. It's also important MCQs, ठीक है। ये छोटी छोटी चीजें लिखी होती हैं जो हम लोग देखना भूल जाते हैं, फिर जब एग्जाम में बैठे होते हैं यार ये कहाँ से रिलीज हो रहे थे, फिर हम सारा स्टोरी याद करना शुरू हो जाते हैं। मैक्रोफेज ने टी सेल्स को एक्टिव किया था, टी सेल्स ने बी सेल्स को, तो ये मैक्रोफेज से, हाँ ये मैक्रोफेज से, तो सिंपल सा यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, याद कर लो तो सारी स्टोरी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आई होप सो that कि ये आपको समझ आ गए होंगे। बाकी आगे रहते हैं interleukin 2, 3, interferon gamma, interleukin 4, interleukin 5, interleukin 10 और ये यहाँ पर लिखा हुआ है इंटरफेरेंस, इनको हम नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल में ये लेक्चर काफी हो गया, लंबा हो गया, 42 मिनट्स का, इसको मैं सेव कर लूँ फिर अगला लेक्चर स्टार्ट करते हैं।
ठीक है।
ओके, अल्लाह हाफिज़।